इस वीडियो में हम तीन छोटे छोटे टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला है Bourses क्या है, सेकंड है Institutional Investors, तीसरा है स्पेकुलेटर्स। सिंपल सी बात, Bourses मतलब Stock Exchange का जो दूसरा नाम है उसको हम Bourses भी बोलते हैं। सेकंड टॉपिक है हमारा Institutional Investors, ऐसे इंस्टीट्यूट्स जो इन्वेस्टमेंट बहुत भारी मात्रा में करते हैं, इन्वेस्टमेंट काफी ज्यादा करते हैं। मान लो किसी कंपनी ने शेयर्स इशू किए दस हजार, उसमें से मान लो पांच हजार या आठ हजार शेयर्स इंस्टीट्यूशंस ने ही खरीद लिए, तो ऐसे इंस्टीट्यूशन को हम बोलते हैं Institutional Investors. मतलब इनमें कौन कौन आता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आते हैं, म्यूचुअल फंड आते हैं, इसी तरह से बैंक्स आते हैं। ये लोग क्या करते हैं, ये इंस्टीट्यूट क्या करते हैं, काफी बड़ी मात्रा में सिक्योरिटीज में परचेज सेल करने में लगे रहते हैं। तीसरा हमारा टॉपिक है स्पेकुलेटर्स क्या होते हैं, मतलब सट्टेबाज। सट्टेबाज ऐसे व्यक्ति होते हैं जो रियलिटी में सिक्योरिटीज का परचेज या सेल नहीं करते, पर जैसे ही ये देखते हैं कि सिक्योरिटी के प्राइसेस में चेंज हो रहा है, ये Stock Exchange पर डीलिंग करते हैं, ट्रांजैक्शंस करते हैं। टारगेट होता है सिर्फ प्रॉफिट कमाना। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ही ये लोग देखते हैं कि किसी शेयर्स का सिक्योरिटीज का प्राइस कम हो गया है, ये सिक्योरिटीज को परचेज कर लेते हैं। फिर जैसे ही प्राइस इंक्रीज होता है उसको सेल कर देते हैं, प्रॉफिट कमा लेते हैं। तो इनकी जो कंप्लीट ट्रांजैक्शंस होती हैं बिल्कुल ऐसे ही होती हैं, प्रॉफिट कमाते हैं और सेल कर देते हैं, इसलिए हम इनको बोलते हैं सट्टेबाज। Stock Exchange की डीलिंग्स को लेकर हमने काफी सारे छोटे छोटे टॉपिक और भी कवर किए हैं, वो भी आपके इसी चैनल पर अपलोड हो चुके हैं। प्लस Stock Exchange के इस चैप्टर को लेकर काफी सारे टॉपिक और भी कवर हुए हैं, वो भी आपके इसी चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, तो वो सारे टॉपिक्स भी आप डिटेल में बहुत अच्छे से study कर सकते हैं।